उन्होंने हमें पहले कभी कॉल नहीं किया अच्छा तो क्या यही कॉंसेप्ट है तो सबार है ना ये तो अच्छी बात है मैं थोड़ी देर में कॉल करके बताती हूँ आप अपना ध्यान रखियेगा जैसे ही कोई प्लान बने मैं आपको बताती हूँ हम नहीं जा रहें तुम फिक्र मत करो और मैं कॉल करके उसे ये बता भी दूँगी सुना एक पार मॉम मेरे लिए कोई अच्छी बात कहिए ओफ सुना तुम ये क्या कहती रहती हो तुम जानती हूँ न मुझे ये थेरेपी ग्रूप इवेंस बिल्कुल भी पसंद नहीं है ये बेकार की चीज़े है जैसा कि आपने कहा मॉम मैं तो बेकार की बाते करती हूँ अफकोर्स हम नहीं जाएंगे लेकिन जब भी उनका कॉल आएगा मैं उन्हें बता दूँगी कि हम नहीं आ रहे तो क्या मुझे बताईए हुआ क्या है बताने के लिए कुछ नहीं है मुझे माहौल में टेंशिन महसूस हो रही है ठीक है मुझे बताईए क्या हुआ बस मा बेटी के बीच थोड़ी सी बहस हो गई थी और कुछ नहीं तुम फिक्र मत करो हाँ बस थोड़ी बहस हुई है जिसके बारे में बात करना भी बेकार है क्योंकि बहस मेरे बारे में है सुना मॉम को तो यही लगता है कि मैं जो भी कहती हूँ सब बेकार है उन बातों की कोई एहमियत नहीं बे बुनियाद बाते हैं सब फिजूल है सुना ये तुम कैसी बाते कर रही हो मॉम ये सब क्या चल रहा है मुझसे क्या पूछ रहे हुँ एमिर सच कहूं तु मुझे इस बारे में कुछ पता ही नहीं है ये भी नहीं पता कि गलती क्या है सुना को तो मेरी हर बात का बुरा लग चाता है ओकी मॉम गलती मेरी है मुझे माफ कर दीजे सुना अब तुम मुझे बताओगी क्या हो रहा है आखिर मामला क्या है भाई को बताईए मॉम, अपने मन में मत रखिये, सब कह दीजे, कम से कम भाई को सच तो बताईए बताईए कि आप मेरे साथ इसलिए नहीं जाना चाहती क्योंकि आपको इस बात से शर्म आती है कि आप एक अपाहिच बेटी की मा है और आप यह सोचती कि लोग क्या कहेंगे हैं ना सूना तुम क्या कह रहे हो ऐसा मत सोचो हम तुम्हें सबसे जाधा प्यार करते हैं शायद आप मुझसे बहुत प्यार करते हैं और डैड भी पर मॉम नहीं करती नहीं बेटा आपको कुछ कहने की ज़रत नहीं है मॉम मुझे आपकी हर एक बात अच्छे से समझ आती है काश आप मुझे समझ पाती तो शायद मैं अपने आप से यह कहतो पाती की मेरी मा मुझसे बहुत प्यार करती है तुम कुछ ज्यादा ही सोच रही हो सुना मैं मैली कैसे कहती हूँ तो मैं बाहर घुमा कर लिया है काश आपने मुझे पैदा ना किया होता मॉम माफ कर दीजे मैंने आपको जिंदगी भ सुना मुझे किसी से बात नहीं करनी बस मुझे अकेले छोड़ दो कर दो